नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। आप देख रहे हैं हमारे चैनल Technogywithvivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं हमारे C Programming की सीरीज़ में, ये आप देख रहे होंगे, हमें लार्जेस्ट नंबर निकालना है तीन नंबरों से। बड़ा ही बेसिक सा प्रोग्राम है दोस्तों, और जो भी बिगनर्स हैं उनको छोटे-छोटे लॉजिक सिखाने के लिए, if else जैसे कंडीशन स्टेटमेंट सिखाने के लिए आपको कैसे ये प्रोग्राम बनाना है ये मैं आपको दिखाऊंगा। ये आप देख रहे होंगे दोस्तों, हमारी वेबसाइट से आप इस प्रोग्राम को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। हाल फिलहाल मैं आपको लेकर चलता हूँ code block आईडी पर, जहाँ पर हम ये प्रोग्राम को जो है बनाने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, ये प्रोग्राम हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। आप जो भी बिगनर्स हैं आप इसको जो है कहीं पे पहले कॉपी पर लिखिए, लिखने के बाद आप इसको ध्यान से देखिएगा कि करना क्या है। यहाँ पर देखिए लाइब्रेरी फाइल है दोस्तों, मेन फंक्शन में आपका प्रोग्राम रन हो रहा है। तीन मैंने वेरिएबल ले लिए हैं क्योंकि मुझे तीन नंबरों को कंपेयर करना है और लार्जेस्ट निकालना है। मैंने यूज़र से प्रिंट करा दिए कि तीन नंबर आप यहाँ पर एंटर करिए। तीनों नंबर को मैंने सुरक्षित जो है सेव कर लिया है एक्स में, वाई में, जेड में। अब यहाँ से मेरी कंडीशन स्टेटमेंट शुरू होती है और मैं पहले कंपेयर कर रहा हूँ एक्स को, क्या एक्स वाई से बड़ा है। और ये एंड का आप साइन देख रहे हैं, एंड ऑपरेटर जो होते हैं, मतलब कि अब आपको दोनों कंडीशन को एक साथ सही आपकी होनी चाहिए। तो एक्स वाई से बड़ा हो, जेड से बड़ा हो, अगर ऐसा होता है तो परसेंटेज डी इज़ हाईएस्ट, मतलब कि हमारा एक्स जो है बड़ा होगा और यहाँ पर नंबर आ जाएंगे। इसी तरीके से अगर आपको दो कंडीशन लगानी है तो आप इफ़ और एल्स का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ कंडीशन दोस्तों चार लग रही हैं। तो इफ़ के बाद मैंने एल्स if को ओपन कर लिया है। एल्स if आप कितने भी ओपन कर सकते हैं if else की कंडीशन में। अब मैंने सेम वाई को कंपेयर किया कि वाई मेरा एक्स से बड़ा होना चाहिए, जेड से बड़ा होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ये यहीं प्रिंट हो जाएगा और ये लूप खत्म हो जाएगा। नहीं होता है तो जेड को कंपेयर किया जाएगा, जेड एक्स से बड़ा होना चाहिए, वाई से बड़ा होना चाहिए, और इसके बाद जेड अगर ऐसा नहीं होता है तो यहाँ पर आ जाएगा all the three values are equal. मान लीजिए अगर ये एक दूसरे से कंपेयर की गई और तीनों ही बराबर निकली तो यहाँ पर आ जाएगा कि तीनों की तीनों वैल्यू जो है इक्वल हैं। तो दोस्तों ये प्रोग्राम मैंने बना दिया है, अब मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। ये हमने यहाँ से बिल्ड और रन कमांड प्रेस कर दिए। देखिए नंबर मांग रहा है, चलिए हम नंबर देते हैं। ये हमने पहला नंबर दिया 45, दूसरा नंबर दिया हमने 46, तीसरा नंबर दिया हमने 47। तो अब लिख के आ जाएगा कि 47 जो है हाईएस्ट है। ठीक है दोस्तों, अगर मैं यहाँ पर आपको सेम नंबर देकर दिखाता हूँ, एक बार और इस प्रोग्राम को मैं रन कर देता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पर नंबर दे देता हूँ, मैंने सेम नंबर दे दिया है, तो देखिए यहाँ पर लिख कर आ गया है कि तीन की तीनों जो वैल्यूज़ हैं वो आपकी इक्वल हैं। तो दोस्तों ये बड़ा आसान सा आपके लिए code block पर हमने एक प्रोग्राम बना के दिखाया जो कि तीन नंबरों को चेक करेगा और ये आसान सी कंडीशन है। अगर आप मैथमेटिक्स में भी चेक करते तो इस तरीके से ही ग्रेटर और लेस देन के सिंबल का यूज़ करके आप चेक करते, तो ये आपके लिए बड़ा आसान हो जाता है अगर आपको मैथमेटिक्स समझ में आती है, क्योंकि ये टर्मिनोलॉजी मैथमेटिक्स की है। हम सिर्फ इसको प्रोग्रामिंग कोड जो है कंप्यूटर साइंस की भाषा में कहते हैं और करते हैं। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, अपने प्रोग्राम्स को बनाइए और इनको बेसिक ना समझते हुए, इनका मजाक ना बनाते हुए, ये बड़े छोटे-छोटे वीडियोस हैं जो कि बहुत ज़्यादा काम आएंगे आपके, और ये यहीं से लॉजिक जो है बनते हैं और फिर जाके आप एडवांस लेवल की प्रोग्रामिंग कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.